नमस्कार मित्रों, श्री राधे। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Jyotish Panchang. मित्रों, अगर आपके जीवन में अस्थायित्व नहीं है, आपके घर में लोगों में बेचैनी बनी है, नींद अच्छी नहीं आ रही है, धन आता है रुकता नहीं है, लोगों में अस्थाई प्रेम नहीं रहता है, बार-बार लोग आपस में झगड़ते रहते हैं, तो कहीं न कहीं आपके घर का जो पृथ्वी तत्व है वो तो नहीं डिस्टर्ब है। तो मित्रों, आज हम पृथ्वी तत्व के बारे में बातचीत करेंगे। सबसे पहले पृथ्वी तत्व पाया कहाँ जाता है? पृथ्वी तत्व अर्थात दक्षिण और पश्चिम के कोने को पृथ्वी तत्व कहा जाता है। ग्रहों के परिप्रेक्ष्य में राहु और केतु का स्थान यहाँ पर माना जाता है। जब यह स्थान डिस्टर्ब होता है तो समझिए आपके जीवन में राहु और केतु की नकारात्मक ऊर्जा अपने आप काम करना शुरू करती है। तो लोग बहुत बार बोलते हैं कि मेरे काम में अस्थायित्व नहीं है, काम हो होकर मेरा खराब हो जाता है। तो ज़्यादा चांसेस रहता है ऐसे घरों में कि उनका पृथ्वी तत्व वाला भाग, जिसको नैऋत्य कोण बोलते हैं, वह कहीं न कहीं डिस्टर्ब पाया जाता है। मैंने कई घरों का जब वास्तु देखा और उनके यहाँ आर्थिक समस्या देखी, उनके यहाँ प्रेम नहीं देखा, लोगों में कहीं न कहीं बात-बात पे लड़ाई होती है और कर्ज की स्थिति बन रही है, तो ज़्यादातर मैंने देखा वहाँ पर उनका नैऋत्य कोण डिस्टर्ब रहा। नैऋत्य कोण डिस्टर्ब होने पर स्वास्थ्य में क्या समस्या आती है ये भी हम आपको बता दें। नैऋत्य कोण अर्थात वास्तु पुरुष के पैर होते हैं। पृथ्वी तत्व का संबंध आपकी पाचन क्रिया से भी माना जाता है। ऐसे घरों में पेट का डिस्टर्ब होना, पैरों में दिक्कत होना, घुटनों में दर्द होना, ये आम रूप से देखा जाता है। कर्ज की स्थिति बनी रहती है, पैसे की स्थिरता खत्म हो जाती है, क्योंकि पृथ्वी तत्व आपके जीवन में स्थिरता प्रदान करने वाले तत्वों में माना जाता है। ये तो रही समस्या की बात। अब हम इसको सुधार कैसे करें? सबसे पहली चीज़ तो पृथ्वी तत्व के स्थान पे भूल से भी कभी भी नल न बनवाएं, पानी की व्यवस्था न करें। यहाँ पर शौचालय कहा जाता है, कुछ शास्त्रों में लिखा गया है कि शौचालय बनवा सकते हैं, लेकिन कोशिश करके यहाँ पर शौचालय भी न बनवाएं। यहाँ पर सीढ़ी न बनवाएं। वो तमाम अस्थाई चीज़ें और ख़राब करने वाली चीज़ें यहाँ पर न रखी जाएं। किचन तो कभी भी भूल कर यहाँ पर न बनाएं, नहीं तो घर में लोगों के बीच में क्लेश की मात्रा बढ़ जाएगी। यहाँ पर आप अपना शयन कक्ष बनाएं।
कभी-कभी यहाँ पर सोना थोड़ा सा संभव नहीं हो पाता है, तो क्या ऐसा करें कि आपका पृथ्वी तत्व अच्छा हो जाए। पृथ्वी तत्व का पीला रंग बड़ा शुभ माना जाता है। यहाँ पर कुछ ना कर सके तो पीले रंग का पेंट कराएं, साथ में आप पीला बल्ब भी लगाकर यहाँ की एनर्जी को अच्छा कर सकते हैं। और कोशिश करें घर का मालिक या घर का जो सबसे बड़ा व्यक्ति है वह आकर यहाँ पर सोए जरूर, या कुछ समय पूरे परिवार के साथ इस कोने पर बिताए। इससे घर की स्थिरता अच्छी होती है। साथ में इसको कभी भी हल्का नहीं रखना चाहिए। हल्के का परिप्रेक्ष्य ये नहीं कि आप घर का कूड़ा सामान सब कुछ यहाँ पर लाकर रख दें। घर की ऊंचाई के संबंध में इस स्थान को ज़्यादा ऊंचा और वजनी होना चाहिए, जिससे घर की ऊर्जा व्यवस्थित रहती है। मित्रों, नैऋत्य कोण बहुत आवश्यक कोण है। अगर आपके घर में नैऋत्य कोण डिस्टर्ब है तो आप जान लीजिए कि आपके घर में ढेर सारी समस्याओं का आमंत्रण हो चुका है। और Vastu अपने आप में एक वैज्ञानिक प्रक्रिया है, इसका परिणाम तीक्ष्णता और तीव्रता से देखा जाता है। मित्रों, अगर आपको अपनी कुंडली दिखानी है या अपने Vastu के बारे में संपर्क करना है तो दिए नंबर पर फ़ोन करके आप हमसे बात कर सकते हैं। हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। श्री राम।
उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे लाइक करना ना भूलें। ज्योतिष और पंचांग से जुड़ी जानकारी हम आपके लिए लाते रहेंगे, तो आपके अपने YouTube channel Jyotish Panchang को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे।